इस video में बात करेंगे अदानी एनर्जी सॉल्यूशन लिमिटेड के बारे में, जहां पे आप देखेंगे पिछले ट्रेडिंग सेशन यानी पाँच जनवरी के दिन स्टॉक में 1.42% का गिरावट जो है देखने को मिला। इस video में बात करने वाले हैं अदानी एनर्जी सोल्यूशन क्या अपडेट निकल के आ रहा है, एक अपडेट निकल के आ रहा है उसके ऊपर हम बात करने वाले हैं और भी काफ़ी सारे इन्फॉर्मेशन के बारे में। video ऊपर लास्ट तक आप देखते रहिए। एंड अभी तक आपने अगर इस video को लाइक नहीं किया है तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो ताकि आगे आने वाला कोई भी अपडेट आप आपसे मिस ना हो। चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। पिछले पाँच दिन की अगर हम बात करेंगे तो बारह परसेंट लगभग रिटर्न देखने को मिला है। पिछले एक महीने की अगर हम बात करेंगे तो कह सकते हो कि two point nine eight percent का गिरावट स्टॉक में हमें देखने को मिला है। पिछले छः महीने में उनतीस परसेंट का रिटर्न और इस साल की अगर हम बात करें जो भी यहाँ पे एक साल में, तो एक साल में आप देखेंगे यहाँ पे उनतीस परसेंट का रिटर्न जो देखने को मिला है। बाकी ऑल टाइम पे आप देख ही सकते हो जो भी हमें देखने को मिल रहा है। फिलहाल अगर हम बात करें पिछले पाँच दिन में तो यहाँ पे देखेंगे एक स्टेबल कंडीशन में नजर आ रहा है स्टॉक, मतलब थोड़ा सा नीचे ही जा रहा है बट कह सकते हो एक स्टेबल कंडीशन में नजर आ रहा है। और यही एक मौका होता है किसी भी स्टॉक में एंट्री लेने का। यहाँ पे देखेंगे पहले स्टॉक जो है स्टेबल था, ज़बरदस्त तेजी यहाँ पे देखने को मिला। फिर अभी के टाइम में कह सकते हो गिरावट थोड़ा तेजी के बाद एक स्टेबल कंडीशन में स्टॉक जो है आया हुआ है। बट अगर हम बात करेंगे तो जैसे कि आपको पता है कि यहाँ पे अदानी ग्रुप का जो यहाँ पे न्यूज़ को लेकर ज़बरदस्त तेज़ी कह सकते हो एक ही दिन में देखने को मिला था अदानी ग्रुप के सभी शेयर में लगभग यहाँ पे देखा जाए तो। और कहीं ना कहीं उसके बाद थोड़ा टूटता हुआ नज़र आ रहा है सभी में से सभी, और देखा जाए तो कुछ शेयर अदानी का न्यूज़ बेसिस पे जो तेज़ी देखने को मिला था वो यहाँ पे कुछ गिरावट में नज़र आ रहा है। बाकी यहाँ पे ओपनिंग तो हुआ था प्रीवियस क्लोज से भी ऊपर, बट गिरावट हुआ, लगातार प्रीवियस क्लोज को भी डाउन कर दिया। फिलहाल अगर हम बात करेंगे मतलब यहाँ पे पाँच जनवरी के दिन जो भी कह सकते हैं यहाँ क्या हमें परफॉर्मेंस जो भी देखने को मिला, तो प्रीवियस क्लोज आप देख ही सकते हैं यहाँ पे जो क्या था ग्यारह सौ उन्नासी का ओपन हुआ ग्यारह सौ अस्सी पे, हाई लगाया ग्यारह सौ छियासी का, ग्यारह सौ पचपन का लो लगाया और ग्यारह सौ तिरसठ पे क्लोजिंग हमें देखने को मिला। और अगर हम बात करेंगे यहाँ पे तो मार्केट क्लोज होने के बाद भी कुछ सत्ताईस सौ छत्तीस क्वान्टिटी यहाँ पे सेल साइड में ऑर्डर में यहाँ पे लगा हुआ है, आप देखेंगे। और कुछ इन्फॉर्मेशन के बारे में अगर हम बात करेंगे जैसे कि डिलीवरी पोजीशन में क्या देखने को मिला पाँच जनवरी के दिन अगर देखेंगे यहाँ पे तो पाँच जनवरी के दिन टोटल क्वांटिटी ट्रेड कितना हुआ तेरह लाख तैंतालीस हज़ार चौरानवे क्वांटिटी। इसमें से डिलीवरेबल क्वांटिटी कितना है छः लाख अठारह हज़ार दो सौ तैंतालीस क्वांटिटी डिलीवरेबल क्वांटिटी है, जो कि लगभग परसेंटेज इसका क्या निकल के आता है forty six point zero three percentage. तो percentage of deliverable quantity to traded quantity forty six percent का माल उठाया गया है डिलीवरी में। आप देखेंगे यहाँ पे टोटल क्वांटिटी तेरह लाख तैंतालीस हज़ार चौरानवे ट्रेड हुआ है और इसमें से डिलीवरेबल क्वांटिटी छः लाख अठारह हज़ार दो सौ तैंतालीस है, जो कि छियालीस परसेंट का लगभग कह सकते हो एक डिलीवरी में बाई किया गया है पाँच जनवरी के दिन। अगर हम बात करेंगे तो काफ़ी अच्छा नंबर है दोस्तों। अगर हम बात करेंगे मतलब कह सकते हो कि काफ़ी अच्छा बाइंग हमें देखने को मिला है, बिकॉज काफ़ी सारे ऐसे स्टॉक में हैं जो कि यहाँ पे तीस परसेंट, बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट का बाइंग देखने को मिल रहा है डिलीवरी में। यहाँ पे तो काफ़ी ज़बरदस्त है, चालीस परसेंट से भी, पैंतालीस परसेंट से भी ऊपर है। पिछले कुछ दिन की अगर हम बात करेंगे यहाँ पे हमें क्या देखने को मिला है उसके ऊपर थोड़ा सा हम यहाँ पे देखने की कोशिश करेंगे।
तो सबसे प्राइस चार्ट देखेंगे अदानी एनर्जी सोल्यूशन लिमिटेड। तो देखेंगे पिछले दो दिन में कह सकते हो गिरावट हुआ, उसके पहले चार दिन लगातार तेज़ी था। एक दिन तो ग्यारह परसेंट से भी ऊपर का तेज़ी देखने को मिला था, जो कि मैंने आपको बताया कि न्यूज़ बेसिस पे वहाँ गिरावट वहाँ पे तेज़ी हुआ था, बट अभी थोड़ा टूटता हुआ आपको नज़र आ रहा है। फिलहाल दोस्तों अगर हम बात करेंगे कुछ और भी पहले के देख सकते हो, एक दिन गिरावट था, उसके पहले फिर चार दिन लगातार तेज़ी था, उसके पहले एक दिन गिरावट था, एक दिन तेज़ी, फिर दो दिन गिरावट, मतलब कह सकते हो कुछ यहाँ पे पिछले अगर देखा जाए तो दस दिन से, पिछले दस दिन से अगर हम कंपेयर करेंगे तो ज़बरदस्त तेज़ी में नज़र आया है स्टॉक, और गिरावट थोड़ा थोड़ा हमें देखने को मिला है। फिलहाल दो दिन से गिरावट ही है, आप देखेंगे चार को और पाँच को। फिलहाल अगर हम बात करें और भी कुछ इन्फॉर्मेशन के बारे में, जैसे कि न्यूज़ क्या निकल के आ रहा है, तो न्यूज़ के ऊपर बात कर लेते हैं। अदानी ग्रुप देखेंगे, अदानी ग्रुप कंपनी पर जेफरीज का भरोसा। दोस्तों जेफरीज का भरोसा अदानी ग्रुप कंपनी पर, कहा कि पावर सेक्टर में सुधारों का मिलेगा सबसे ज़्यादा फायदा। अब देखेंगे पावर सेक्टर में सुधारों का मिलेगा सबसे ज़्यादा फायदा, और रिपोर्ट के मुताबिक साल 2024 में बिजली की मांग सात फीसदी बढ़ने का अनुमान है। दोस्तों रिपोर्ट के मुताबिक साल 2024 में बिजली की मांग का सात परसेंट मतलब कह सकते हो बढ़ने का यहाँ पे अनुमान है। ऐसे में साल 2024 में पावर सेक्टर कंपनियों की क्षमता का पावर विस्तार और पावर कह सकते हो डी एन टी डी इक्विपमेंट देखेंगे यहाँ पे इक्विपमेंट के ऊंचे ऑर्डर देखने को मिल सकते हैं, जो कि आप देखेंगे यहाँ पे जेफरीज का कुछ बयान निकल के आ रहा है। Global brokerage house, global brokerage brokerage house देखेंगे यहाँ पे Jefferies, global brokerage house Jefferies ने अनुमान दिया कि मई 2024, यहाँ पे डेटा देखिए मतलब मंथ क्या, मई 2024 के बाद पावर सेक्टर से जुड़ा एक बड़ा सुधार एक देखेंगे एक बड़ा सुधार एक बार फिर चर्चा में चर्चा के केंद्र में आ सकता है। रिपोर्ट में रिपोर्ट के मुताबिक अगर देखा जाए तो यहाँ पे power distribution reform game changer साबित होगा। Power distribution reform game changer साबित होगा। रिपोर्ट के मुताबिक अदानी ट्रांसमिशन को इस बदलाव का सबसे बड़ा फायदा मिलेगा, जो कि अदानी ट्रांसमिशन का मतलब अगर बात करें यानी अदानी ट्रांसमिशन का नाम बदलकर जो है अगर हम बात करें तो अदानी यहाँ पे एनर्जी सोल्यूशन रखा गया है, तो वहीं उसी के ऊपर हम बात कर रहे हैं अदानी एनर्जी सोल्यूशन। सीधा सीधा यहाँ पे मेंशन किया गया है कि गेम चेंजर साबित होगा। उसके बाद अदानी ट्रांसमिशन को इस बदलाव का सबसे बड़ा फायदा हो मिलेगा। अदानी ट्रांसमिशन का नाम बदलकर अब अदानी एनर्जी सोल्यूशन हो गया है। रिपोर्ट में कहा गया है कि ये रिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन में निजी हिस्सेदारी को बढ़ावा देगा और इंडस्ट्रीज़ की अगर हम बात करेंगे यहाँ पे और देखिए यहाँ पे जो भी डिस्ट्रीब्यूशन और डिस्ट्रीब्यूशन कंपनियों की वित्तीय सेहत को सुधारने में मदद करेगा। आप देखेंगे और क्या कहा गया है रिपोर्ट में, रिपोर्ट में कहा गया है कि इलेक्ट्रिसिटी कह सकते हो डिस्ट्रीब्यूशन में एक्ट जो है कि अगर हम बात करें नवीकरण को बढ़ावा देगा। और फिलहाल आप देखेंगे पार्लियामेंट्री कह सकते हो स्टैंडिंग कमेटी के आप देखेंगे कमेटी के पास है और इस रिफॉर्म की मदद से डिस्ट्रीब्यूशन में निजी सेक्टर की हिस्सेदारी बढ़ेगी और लंबी अवधि में कहेंगे यहाँ पे कंपनी को आर्थिक स्थिति में सुधार देखने को मिलेगा। रिपोर्ट में कहा गया है कि इस साल सबसे ज़्यादा फ़ायदा अदानी ट्रांसमिशन यानी अदानी एनर्जी सॉल्यूशन को मिलेगा। इसी तरह से मेंशन किया गया है कि रिपोर्ट में कहा गया है कि इस, इसका सबसे ज़्यादा फ़ायदा अदानी ट्रांसमिशन यानी कि अदानी ग्रीन मतलब अदानी एनर्जी सॉल्यूशंस को मिलेगा। आप देखेंगे यहाँ पे अदानी एनर्जी सॉल्यूशन को मिलेगा। और बाकी यहाँ पे जो भी इन्फॉर्मेशन वगैरह है आप जो भी है पढ़ सकते हो, और भी कुछ यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है। और क्या है पावर सेक्टर को लेकर अनुमान, तो पावर सेक्टर में ब्रोकरेज हाउस का टॉप पिक्स में आप देखेंगे यहाँ पे एनटीपीसी और यहाँ पे जो डब्ल्यू आर यहाँ पे बात करेंगे एनर्जी और पावर ग्रिड भी यहाँ पे शामिल है। जी रिपोर्ट में कहा गया है कि पिछले एक दशक में दौरान सेक्टर में ज़रूरत कम निवेश किया गया और कहीं माल 2024 में बिजली की मांग सात फीसदी बढ़ने का अनुमान है। ऐसे में 2024 में पावर सेक्टर कंपनियों की क्षमता का विस्तार और पावर अब देखेंगे डी एन टी इक्विपमेंट के ऊंचे ऑर्डर देखने को मिल सकते हैं। मैंने आपको पहले ही बताया है कि पावर सेक्टर एक काफ़ी अच्छा सेक्टर है और power sector renewable energy sector जो कि आने वाले टाइम में काफ़ी ज़बरदस्त अभी ग्रोथ पोटेंशियल अभी बाकी है। अभी कुछ अगर देखा जाए तो बहुत ग्रोथ हुआ है पिछले एक डेढ़ साल में, बट आने वाले टाइम में अभी और बहुत बड़ा मल्टीबैगर ग्रोथ होना बाकी है पावर सेक्टर में, यानी power sector renewable energy sector में। फिलहाल ये कुछ मतलब न्यूज़ निकल के आ रहा है दोस्तों। अगर हम बात करेंगे और भी कुछ इन्फॉर्मेशन के बारे में अगर हम बात करें, स्टॉक पी तो इसका 98.7 का है फिलहाल। अगर हम बात करें यहाँ पे इन्वेस्टर्स के बारे में, इन्वेस्टर्स का क्या हमें देखने को मिल रहा है, जो भी एफ I S की होल्डिंग की अगर हम बात करेंगे तो 17.74% का है। पिछले कुछ क्वार्टर से, पिछले दो क्वार्टर से देखेंगे एफ I S का होल्डिंग यहाँ पे लगातार डाउन हुआ है। और बात करें डी I S का होल्डिंग के बारे में जो कि 3.82 से 3.87 हुआ है, तो कह सकते हो कि डी I S का होल्डिंग तो इंक्रीज हुआ है। बट बात करें पब्लिक का, तो पब्लिक ने अपना होल्डिंग काफ़ी ज़्यादा डाउन किया है पिछले क्वार्टर से। आप देखेंगे यहाँ पे हमें जो भी देखने को मिल रहा है, मतलब कह सकते हो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा जून, जून 2023 से सितंबर 2023 का देखेंगे आप कंपेरिजन करेंगे तो पब्लिक ने काफ़ी बड़ा होल्डिंग जो है यहाँ पे घटाया हुआ है अपना, मतलब कह सकते हो five point one seven percent, eight point two six percent से five point one seven percent देखने को मिल गया। तो कहीं ना कहीं ये कुछ न्यूज़ निकल के आ रहा था जो कि इस वीडियो में मैंने आपको बताया। बाकी अगर हम बात करेंगे तो कुछ प्रॉज एंड कॉन्स भी यहाँ पे देखने को मिल रहा है, जो कि आप कॉन्स भी देख सकते हो, प्रॉज भी यहाँ पे देख सकते हो। प्रमोटर का होल्डिंग इंक्रीज हुआ है over nine four point nine five percent over last quarter में देखेंगे आप यहाँ पे। तो प्रमोटर का भी होल्डिंग यहाँ पे कह सकते हो इंक्रीज होता हुआ हमें दिखा है six point sixty eight point two seven से seventy three point double two percent. और बाकी दोस्तों आपका क्या कहना है स्टॉक के बारे में, आपका मतलब क्या राय है इसके ऊपर, आपने कितना पे इन्वेस्टमेंट किया है, अगर आप बताना चाहो तो बता सकते हो नीचे comment में। फिलहाल आज के लिए कुछ इतना ही। और कहीं ना कहीं अगर हम बात करेंगे ऑलरेडी यहाँ पे जो ग्रोथ का पोटेंशियल हमें काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है, और जितना डिस्काउंट होता है मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से अगर देखा जाए, जितना आपको डिस्काउंट, जितना गिरावट आपको देखने को मिलता है, तो थोड़ा थोड़ा करके आप आराम से यहाँ पे एस I P की तरह इन्वेस्टमेंट कर सकते हो मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से अगर देखा जाए तो। बाकी फाइनल डिसीजन अपने आप के ऊपर लीजिएगा, अपने financial advisor से एडवाइस लीजिए, उसके बाद सोचिए आपको क्या करना है। मेरे कहने पे या फिर किसी और कहने पे डायरेक्ट आंख बंद करके इन्वेस्ट मत कीजिए, अपने आप से स्टडी कीजिए, उसके बाद सोचिए आपको क्या करना है, अदरवाइज इग्नोर इट। मिलते हैं किस दूसरे वीडियो में। This video is only for education purpose.